saroj khan भले ही अब इस दुनिया में ना हो, लेकिन उनकी डांसिंग स्टाइल ने ढेरों सुपरहिट फिल्मों के जरिए लोगों की स्मृतियों में उन्हें अमर कर दिया है। saroj khan महज एक डांस मास्टर ही नहीं थी, कईयों के लिए वो प्रेरणा का स्रोत थी और कईयों के लिए समर्पण की प्रतिमा थी। saroj khan की biography तो kissa tv पहले ही कह चुका है। उस biography का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल भी जाएगा। इस वीडियो में हम आपको saroj khan की ज़िंदगी से जुड़ी कुछ अनसुनी और रोचक कहानियां बताएंगे। तो बिना देर किए शुरू करते हैं ये शानदार सफ़र। saroj khan का असली नाम निर्मला नागपाल था। saroj khan जब मास्टर सोहनलाल के असिस्टेंट बनकर डांस मास्टरी करने लगी थी तो उन्होंने अपना नाम निर्मला से बदलकर सरोज रख लिया था। मास्टर सोहनलाल से शादी के बाद भी इनका नाम केवल सरोज ही था। मास्टर सोहनलाल से अलग होने के कई साल बाद निर्मला उर्फ सरोज ने रोशन खान नाम के एक पठान से शादी की थी। उन्हीं से शादी करने के बाद निर्मला ने अपने नाम सरोज के साथ खान टाइटल लगाना शुरू कर दिया था। saroj khan के दूसरे पति रोशन खान भी पहले से शादीशुदा थे। ये रोशन खान ही थे जिन्होंने सरोज को शादी के लिए प्रपोज किया था। सरोज इस शर्त पर रोशन खान से शादी करने के लिए तैयार हुई थी कि शादी के बाद saroj khan के बच्चे, जो कि मास्टर सोहनलाल से उन्हें पैदा हुए थे, रोशन खान को उन्हें अपना नाम देना होगा। रोशन खान ये बात मान गए और इस तरह saroj khan के बेटे राजू बन गए राजू खान। राजू खान भी आज एक बहुत बड़े कोरियोग्राफर हैं। रोशन खान की पहली पत्नी की मौत हो चुकी थी और पहली पत्नी से उन्हें दो बेटियां थी। रोशन खान की मौत के बाद भी saroj khan ने उनकी दोनों बेटियों को हमेशा प्यार दिया और उनकी परवरिश की। saroj khan फिल्म इंडस्ट्री की दिग्गज कोरियोग्राफर थी, लेकिन इस बात से बहुत ही कम लोग वाकिफ हैं कि तीन साल की छोटी सी उम्र में saroj khan ने एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था। सन उन्नीस सौ इक्यावन में आई नजराना नाम की फिल्म में इन्होंने अभिनेत्री श्यामा के बचपन का रोल निभाया था। इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन की फिल्म आगोश में निर्मला ने उस ज़माने की famous child artist Baby Naaz के साथ एक गाने पर परफॉर्म किया था। उस गाने में निर्मला ने राधा और बेबी नाज ने कृष्ण के बचपन का किरदार निभाया था।
चाइल्ड आर्टिस्ट की हैसियत से काम शुरू करने वाली saroj khan जब दस बारह साल की हुई तो इन्हें फिल्मों में काम मिलना बंद हो गया। ऐसे में भविष्य की चिंता इन्हें सताने लगी। पिता का साया तो पहले ही सिर से उठ चुका था, घर में बेतहाशा गरीबी भी थी, पर चूंकि निर्मला को भगवान ने डांस तोहफे में दिया था तो फिल्म इंडस्ट्री के इनके दोस्तों ने इन्हें बतौर बैकग्राउंड डांसर फिल्मों में काम करने की एडवाइस दी। दोस्तों की वो एडवाइस मानते हुए निर्मला ने पहली दफ़ा सन उन्नीस सौ अट्ठावन की फिल्म हावड़ा ब्रिज के फेमस सॉन्ग आइए मेहरबान में एज अ बैकग्राउंड डांसर काम किया। सन उन्नीस सौ तिरसठ में आई फिल्म ताजमहल की मशहूर कव्वाली चांद का बदन में निर्मला अभिनेत्री मीनू मुमताज़ के बराबर में बैठी नजर आई थी। saroj khan ने ये कभी नहीं सोचा था कि ये फिल्मों में कोरियोग्राफर बनेंगी। ये तो मास्टर सोहनलाल की असिस्टेंट बनकर ही खुश थी। लेकिन एक दिन जब मास्टर सोहनलाल राज कपूर की फिल्म संगम की यूनिट संग यूरोप चले गए तो फिल्म दिल ही तो है के प्रोड्यूसर्स ने saroj khan से कहा कि मास्टर सोहनलाल की जगह तुम उनकी फिल्म के लिए सॉन्ग कोरियोग्राफ करो, तुम्हारी मदद के लिए डायरेक्टर पी एल संतोषी मौजूद रहेंगे, इसलिए तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब saroj khan ने फिल्म दिल ही तो है का गीत निगाहें मिलाने को जी चाहता है कोरियोग्राफ किया। ये गीत ज़बरदस्त हिट रहा। इसी गीत की सफलता के बाद saroj khan को फिल्म इंडस्ट्री में पहचान मिलनी शुरू हो गई थी। बतौर इंडिपेंडेंट कोरियोग्राफर saroj khan की पहली फिल्म थी गीता मेरा नाम। इस फिल्म में अभिनेत्री साधना ने उन्हें कोरियोग्राफ करने के लिए इनवाइट किया था। शुरू में saroj khan ने साधना को ये कहते हुए इनकार कर दिया था कि उनके पास कोरियोग्राफर एसोसिएशन का कार्ड नहीं है। ऐसे में साधना ने अपने पैसों से saroj khan के लिए कोरियोग्राफर्स एसोसिएशन का कार्ड बनवाया। गीता मेरा नाम सफल रही और इसके गीतों की कोरियोग्राफी भी काफ़ी पसंद की गई। ये बात भी गौर करने लायक है कि पहले फिल्म फेयर की तरफ से कोरियोग्राफी में किसी तरह का अवार्ड नहीं दिया जाता था, लेकिन जब saroj khan के कोरियोग्राफ किए तेजाब फिल्म के सॉन्ग एक दो तीन ने हर तरफ धूम मचा दी तो साल उन्नीस सौ नवासी में फिल्म फेयर ने बेस्ट कोरियोग्राफी का अवार्ड देना भी शुरू कर दिया और फिल्म फेयर बेस्ट कोरियोग्राफी का पहला अवार्ड saroj khan के खाते में गया। इसके बाद साल उन्नीस सौ नब्बे में चालबाज के किसी के हाथ ना आएगी ये लड़की और सैलाब के हमको आजकल है इंतज़ार गाने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में saroj khan को ही बेस्ट कोरियोग्राफी का अवार्ड भी दिया गया।
अपने करियर में saroj khan ने ढेरों अवार्ड्स जीते। उन्नीस सौ नवासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक इन्होंने लगातार तीन दफ़ा फिल्म फेयर अवार्ड्स अपने नाम किए थे और उन्नीस सौ बानवे को छोड़कर उन्नीस सौ तिरानवे व उन्नीस सौ चौरानवे में भी इन्होंने ही फिल्म फेयर अवार्ड जीते थे। फिर साल दो हज़ार और दो हज़ार तीन व दो हज़ार आठ में saroj khan ने फिल्म फेयर अवार्ड अपने नाम किए। इस तरह अपने करियर में saroj khan ने कुल आठ दफ़ा फिल्म फेयर अवार्ड अपने नाम किए। फिल्म फेयर के अलावा saroj khan ने साल दो हज़ार तीन में देवदास के डोलारे, दो हज़ार छह में तमिल फिल्म श्रृंगारम के सभी गीतों के लिए और दो हज़ार आठ में जब we met के ये इश्क हाय सॉन्ग के लिए नेशनल अवार्ड भी जीता था। saroj khan के जीवन में एक वक्त ऐसा भी आया था जब इन्हें लगने लगा था कि फिल्मों में इनका भविष्य सुरक्षित नहीं है। ये उन दिनों की बात है जब ये महज दस या बारह साल की ही थी। उस वक्त saroj khan ने छः महीने का एक नर्सिंग कोर्स किया था और फिर उसके बाद कुछ दिनों के लिए एक अस्पताल में नर्स की हैसियत से नौकरी भी की थी। इतना ही नहीं, saroj khan ने टाइपराइटिंग और शॉर्ट हैंड का कोर्स भी किया था। इस कोर्स के बाद इन्होंने मुंबई की एक कंपनी में बतौर टेलीफोन रिसेप्शनिस्ट नौकरी भी की थी। पर चूंकि किस्मत ने इन्हें फिल्म इंडस्ट्री के लिए ही पैदा किया था तो लौटकर ये वापस फिल्म इंडस्ट्री ही गई और वहां बेहद सफल भी हुई। ये जानकर भी आपको हैरानी होगी कि saroj khan कहानियां लिखने की भी बहुत शौकीन रही हैं और ये फिल्मों के लिए कहानियां भी लिख चुकी हैं। अक्षय कुमार की सुपरहिट फिल्म खिलाड़ी की कहानी saroj khan ने ही लिखी थी। हालांकि फिल्मों में कहानी के लिए इनका नाम saroj khan ना लिखकर एस खान लिखा जाता था। खिलाड़ी के अलावा saroj khan ने हम हैं बेमिसाल, छोटे सरकार, दिल तेरा दीवाना, दावा, भाई भाई और होते होते प्यार हो गया की कहानी भी लिखी थी।